इस क्वेश्चन में क्या दिया है कि angle subtended by a chord X Y on the centre of a circle is 180 degree. अगर इस कॉर्ड का लेंथ 36 सेंटीमीटर है तो हमें बताना है कि रेडियस ऑफ सर्कल क्या होगा। अभी यहाँ पे जो हमें बातें समझनी है वो क्या है कि अगर कोई कॉर्ड सेंटर पे 180 डिग्री बना रहा है, सेंटर पे 180 डिग्री सबटेंड कर रहा है, तो ये जो कॉर्ड है ना भाई, यही क्या हो जाएगा, डायमीटर हो जाएगा। क्योंकि सेंटर पे 180 बनाने के लिए सेंटर से पास तो करना पड़ेगा। डायमीटर जो कि है डी, इसी का वैल्यू होता है टू आर, दिया है 36, आर का वैल्यू कितना हो गया 18 सेंटीमीटर। तो जो क्वेश्चन है इसका आंसर है 18 सेंटीमीटर, जो कि है ऑप्शन नंबर 1। तो उम्मीद है ये चीज़ें क्लियर होंगी। और आप ये ध्यान में रखें, अगर सेंटर पे 180 बना रहा है तो क्या होगा, आपका डायमीटर ही होगा।
तो अगर ये वीडियो ने किसी भी तरह से आपको मदद पहुंचाई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे सारे Best PYQ का solution मिलेगा आपको डिटेल में। और अगर हम यहाँ पे कोई कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हैं तो उठाएंगे बेसिक से, लेके जाएंगे टॉप तक। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए solution के साथ और एक नए कॉन्सेप्ट के साथ।